हे गाइस welcome back. तो आज का जो वीडियो रहेगा वो जनरल डिस्कशन है कि क्लाइंट के साथ मीटिंग कैसे की जाती है। क्लाइंट की मीटिंग को हम पर्सनल डिस्कशन PD बोल देते हैं banking sector में। तो जब लोन की फाइल credit manager के पास आती है, एडजस्ट करता है वो फाइल, अपनी सारी क्वेरीज को ड्रॉ डाउन करता है, तो उसके बाद जो सेल्स गाय है उसको क्लाइंट के पास लेके जाता है, क्लाइंट की factory को विजिट करवाने के लिए लेके जाता है, promoter से मीटिंग करवाने के लिए लेके जाता है। तो वहाँ पे जाके हमने अपनी क्वेरीज को रिजॉल्व करना होता है, उसके बिजनेस को एडजस्ट करना होता है और जो भी हमारे माइंड में पॉइंट्स होते हैं उनको रिजॉल्व करना है। तो पर्सनल डिस्कशन में क्या पॉइंट्स को मतलब ध्यान में रखना चाहिए। देखिए, ये एक कम्युनिकेशन स्किल, साइकोलॉजिकल स्किल है। इसके बारे में कोई ज़्यादा ऐसे पढ़ाया नहीं जा सकता कि मैं आपको बताऊं कि इस तरह से स्ट्रेट अवे पर्सनल डिस्कशन आपको करनी चाहिए। जस्ट एक गाइडेंस आपको दी जा सकती है, एक पॉइंटर्स आपको दिए जा सकते हैं कि आप कस्टमर से मिलने जा रहे हैं, आप बैंक के रिप्रेजेंटेटिव हैं एज अ क्रेडिट गाय, चाहे आप credit manager हैं, चाहे आप सेल्स मैनेजर हैं, तो as a representative of bank जा रहे हैं तो आपको कस्टमर के सामने कैसे कंडक्ट रखना चाहिए, एक तो वो चीज़ का ध्यान रखना। प्लस क्योंकि आप काम बैंक के लिए कर रहे हैं तो आपको अपने बैंक के इंटरेस्ट को भी सेफ गार्ड करना है, ये भी देखना है कि मेरे बैंक का डेट सेफ रहे, तो उसके लिए क्या चीज़ें आपको ध्यान में रखनी चाहिए। तो ये चीज़ों की डिस्कशन है बेसिकली, कोई नोटबुक लेने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट जनरल हम बातें करेंगे कि क्या करना चाहिए हमें। कुछ पर्सनल एक्सपीरियंसेस जो है मेरे वो मैं डिस्कस करूंगा आपके साथ कि कैसे रहे हैं वहाँ पे। तो देखिए, पर्सनल डिस्कशन क्या है कि कस्टमर के पास जाना है, हमने कस्टमर के पास जाना है, उसके factory को देख के आना है, promoter से मिल के आना है, सारी सिचुएशन को एडजस्ट करके आना है। तो अपने जब हम जाएंगे यहाँ से बैंक से, तो भाई अपनी जो आंख कान नाक जो भी है वो अपना खुला रख के जाना है, दिमाग को खोल के जाना है, दिमाग को बंद करके नहीं जाना कि हाँ भाई जा रहे हैं ध्यान कहीं और है, विजिट करने जा रहे हैं तो विजिट की तरफ फोकस आपका होना चाहिए। तो बड़ी छोटी छोटी बातें होती हैं ध्यान में रखने वाली। फॉर एग्जांपल, अगर आप जब किसी क्लाइंट की फॉर एग्जांपल मैन्युफैक्चरिंग कंसर्न है तो आप किसी क्लाइंट की factory को विजिट करने जा रहे हैं तो आपको उनकी सराउंडिंग्स का, locality का, जब आप किसी इंडस्ट्रियल एरिया में एंटर करते हैं जहाँ पे सारी इंडस्ट्री इंडस्ट्रीज हैं, तो आपको ध्यान में रखना, आपका दिमाग खुला होना चाहिए कि भाई मैं जहाँ पे जा रहा हूँ क्या वो कैसी दिख रही है वो जगह, आसपास locality क्या है, आसपास ये जगह इंडस्ट्रीज बनी हुई हैं या कैसे है, या कोई इसने बिल्कुल कॉर्नर पे कोई आउट ऑफ द वे जाके कहीं पे जाके factory लगा ली है, या बहुत दूर जाके कहीं सिटी में लगा ली है कि जहाँ पे आसपास कुछ डेवलपमेंट ही नहीं है, कोई आने जाने का प्रॉपर साधन नहीं है, सड़कें टूटी हुई हैं या हालात इस तरह से हैं। तो ये सब चीज़ें आपके काम आती हैं borrower की एक इमेज बनाने में, एक प्रपोजल की इमेज बनाने के अंदर। अब फॉर एग्जांपल, अब जब वहाँ पे हम गए, मैं एक factory में गया था अभी रिसेंटली, एक दो महीने पहले की बात है तो वहाँ पे जब factory में गए तो देखा कि चलो ठीक है वहाँ पे factory है तो क्लाइंट ने क्या किया था कि एक factory के पीछे एक और न्यू लैंड बाय की थी factory के जस्ट बैक साइड पे। तो जो नई लैंड उसने बाय की थी तो उस लैंड के ऊपर उसने बिल्डिंग बनानी थी तो और उस बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन के लिए मेरे से लोन मांग रहा थी। तो मैंने जब वहाँ पे ध्यान दिया तो मैंने देखा कि जो मेन factory है जहाँ पे हम खड़े थे वहाँ पे तो जो अप्रोच रोड है उसकी वो तो 25-30 अप्रॉक्सीमेट 40 फीट वाइड रोड थी, 40 फीट वाइड रोड थी। मैंने क्लाइंट से पूछा था कि कितने फीट वाइड ये रोड है, ओके। तो जो उसने पीछे जगह ली थी, नई जगह जिसके लिए उस बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन करनी थी, जहाँ पे उसने नया यूनिट सेटअप करना था, तो मैंने पूछा कि सर उस जगह को अप्रोच अप्रोच क्या लगती है, क्योंकि वो factory बिल्कुल पीछे है आपकी factory के, और इस factory के अंदर से तो पॉसिबल नहीं है वहां पे मटेरियल वगैरह ट्रांसफर करना, क्योंकि बिल्कुल ऑल टुगेदर नया प्रोडक्ट डेवलप करना है, नया लगना है, वहां पे ट्रक वगैरह सेपरेटली आएंगे, ठीक है। तो मैंने कहा उसको अलग गली कौन सी लगती है उस पीछे वाली factory को, तो क्लाइंट ने बताया कि ये पीछे से गली लगती है। तो वो पीछे वाली गली थी सिर्फ पंद्रह फीट वाइड, सिर्फ पंद्रह फुट चौड़ी। तो मैंने पूछा कि सर पंद्रह फीट वाइड रोड में तो बड़े बड़े ट्रक तो एंटर कर नहीं सकते, तो फिर दू, दूसरा आपके पास अप्रोच क्या है? तो क्लाइंट ने बोला कि हमारी जो एग्जिस्टिंग factory है इसके साथ में जो पार्किंग वाली जगह है, इस पार्किंग वाली जगह को हम कन्वर्ट कर देंगे एक रास्ता बनाने के लिए, पीछे वाली factory को एक्सेस देने के लिए। तो वो जो पार्किंग वाला रास्ता था वो भी अराउंड पंद्रह से बीस फीट वाइड के अराउंड था। तो मैंने क्लाइंट से वही अगेन क्वेश्चन किया कि सर ये पार्किंग वाला रास्ता भी जो है आपका ये पंद्रह बीस फीट वाइड रोड है, तो अगर आपको कोई बड़ा ट्रक लेके जाना है, मटेरियल का काम अंदर लेके जाना है, मटेरियल सप्लाई का या डिस्पैचिंग निकालनी है आपको वहां से, तो वहां पे जाने के लिए तो सफिशिएंट स्पेस है नहीं, तो क्या अरेंजमेंट है? देन फिर क्लाइंट आगे कन्वे किया कि हम जो एग्जिस्टिंग factory है इसमें से जो बिल्टअप जो जगह है उसको कुछ पोर्शन तोड़ने की प्लानिंग हम कर रहे हैं, वो तोड़ के हम जगह जो पार्किंग के साथ उसको ऐड करेंगे जगह, और जगह थोड़ी सी और ओपन अप हो जाएगी, और इस तरह से हम अपनी factory को डिस्पैचिंग का रास्ता निकालेंगे। तो ये सारी चीज़ें देखिए कितनी इंपॉर्टेंट है जाननी आपके लिए, आपको समझनी कितनी इंपॉर्टेंट है। अब मेरे को पता चल गया कि वो एग्जिस्टिंग factory को भी एक पार्ट ऑफ द जो है वो उसको तोड़ने वाला है। अब कल को अगर मैं उसमें और ज़्यादा अंदर जाऊं तो मैं पूछ सकता हूं कि सर आपका ये लेंटर का फिर क्या होगा, आपका लेंटर डाला हुआ है, कैसे तोड़ोगे, किस तरह से प्लानिंग करोगे। तो मतलब वो सारी चीज़ें आपको समझनी पड़ेंगी, क्योंकि मेरे केस में तो क्लाइंट बहुत बड़ा था तो मेरे को कोई इतना डाउट नहीं था कि वो इस चीज़ों को कैसे मैनेज करेगा। बट अगर आपके पास कोई छोटा क्लाइंट है तो जो पहले ही अपना बिजनेस बड़ी मुश्किल से किसी तरीके से चला रहा है, पूरा नेक टू नेक चल रहा है, और आपको जाके पता चला कि उसको ये सब चीज़ें भी करनी पड़ेंगी, तो आपके माइंड में डबल थॉट्स आनी शुरू हो जाएंगी। तो सराउंडिंग्स को चेक कीजिए कि किस तरह से वहाँ पे अप्रोच हो रही है, वहाँ पे आसपास कितनी डेवलपमेंट है, किस तरह से नहीं, ठीक है। वहाँ पे जाके जब factory के सामने जाते हैं, ये factory की बात नहीं है, ये किसी की कमर्शियल अगर कोई ट्रेडिंग कंसर्न है, कोई शोरूम है, सबकी बातें हैं वे, ठीक है। तो अगर किसी शोरूम के बाहर जा रहे हैं, factory के बाहर जा रहे हैं, वहां पे साइन बोर्ड जो बोर्ड लगा हुआ है उसको चेक कीजिए। जब उन फैक्ट्रीज के आसपास से गुजर रहे हैं तो फैक्ट्रीज के जो दूसरे लोगों की फैक्ट्रीज है उनके नंबर्स लिखे होते हैं factory के बाहर की ये number factory, for example C one six one number factory, C one six two number factory, फिर आपने जब लोन को एडजस्ट किया होता है तो आपको पता होता है कि जीएसटी सर्टिफिकेट में आपने एड्रेस देखा होता है कि ये एड्रेस है मेरे borrower का। तो आप जब जा रहे हैं तो आप चेक करें कि आप वही एड्रेस पे जा रहे हैं कि कहीं और आपको विजिट करवाई जा रही है। ठीक है? तो इसमें जरूरी नहीं है कि कोई सेल्स वाले की गलती हो, सेल्स वाला भी अपने एंड पे जेन्युइन हो सकता है, क्लाइंट के एंड पे गलती हो सकती है, क्लाइंट फ्रॉडिंग हो सकता है आपके साथ। तो आपके जीएसटी में लिखा हुआ है कि C one six two focal point number, focal point phase seven में factory है, पर आप जब जा रहे हैं तो आप फोकल पॉइंट जा ही नहीं रहे फॉर एग्जांपल, या फोकल पॉइंट जा रहे हैं वहां पे आप जहां पे आपको सामने लाके सेल्स मैनेजर ने गाड़ी रोकी है कि ये factory है क्लाइंट की, आपने देखा है कि उसके आसपास जब आप निकले थे तो देखा था कि वहां पे फेज सिक्स लिखा था, ये तो फेज सेवन था जीएसटी में एड्रेस। तो ये सब चीज़ों का प्रोएक्टिवनेस। फिर उसके बाद आपकी factory के बाहर क्लाइंट ने नेम बोर्ड डिस्प्ले किया होता है, वहां पे जीएसटी नंबर को डिस्प्ले किया होता है। तो एक बार मेरे साथ केस हुआ था कि जब हम factory गए तो वहां पे दो जीएसटी नंबर उसने डिस्प्ले किए हुए थे, जबकि दूसरे जीएसटी नंबर के बारे में मेरे को मालूम ही नहीं था कि वहां ऐसा कोई जीएसटी भी है। तो पता चला कि उसकी कोई और फर्म भी है जो सेम factory से काम कर रही है। तो सिमिलरली कई बार ऐसे हो सकता है कि आपने मान लीजिए पार्टनरशिप फर्म का केस असेस किया तो आपको पता है कि ये पार्टनरशिप फर्म है और जीएसटी नंबर में क्योंकि पैन नंबर इन्वॉल्व होता है तो फोर्थ डिजिट हमेशा पार्टनरशिप फर्म में एफ का होगा पैन नंबर का। तो वहां पे आपने देखा कि बाहर जीएसटी नंबर लिखा हुआ है पर वो प्रोप्राइटरशिप कंसर्न का लगा हुआ है जीएसटी नंबर। तो ये सब एक छोटी छोटी सी चीजें होती हैं कि जो जिन चीजों का आपको ध्यान रखना चाहिए कि पता चले कि वहां पे जाके कुछ डिफरेंट ही निकल आए आपके साथ। देन जब आप इन चीज़ों को locality का अप्रोच का ध्यान रख लेते हैं, जब शोरूम वाली प्रॉपर्टी के ट्रेडिंग कंसर्न के केसेस आते हैं तो उनमें हम जैसे देखते हैं कि मार्केट जहाँ पे लोके, लोकेटेड है factory वो कितनी मतलब अप्रोचेबल है। जैसे कई बार ऐसे होता है कि कई बार केस आपको बाय बुक देखने में अच्छा नहीं लगता, बुक्स में अच्छा नहीं लगता, पर आप जब जाके आते हैं शोरूम में तो आपको पता चलता है कि ये तो बहुत प्राइम एरिया ऑफ मार्केट में शोरूम लोकेटेड है, यहाँ पे तो वॉकिंग ही बहुत ज्यादा है लोगों का, तो सेंस चेंज हो जाती है प्रपोजल करने की अकॉर्डिंगली। ठीक है, तो ये सब चीज़ होगी। प्लस आपको ये ध्यान में रखना चाहिए कि जहाँ पे आपकी factory लोकेटेड है, अगेन वही चीज़ जो मैंने आपको एग्जांपल दी थी factory वाली, कि उस factory से जो उसको रॉ मटेरियल बाय करना है या उसको अपने जो कस्टमर्स को डिस्पैचिंग करनी है, क्या उस factory की लोकेशन की वजह से उसको कोई एडवांटेज हो रही है? ठीक है, अगर मान लीजिए मेरा कोई ट्रेडिंग का काम है, अगर मेरा कोई मान लीजिए शोरूम है, रिटेल का काम है, और मैंने रिटेल काउंटर खोला है बिल्कुल सिटी के बाहर जाके, जहां पे लोगों को पहुंचने में ही पहले तो इतनी सारी दिक्कतें होंगी, चाहे मैंने उसमें बुक्स में अपनी एक करोड़ की सेल्स दिखा भी रखी है, पर आपको जाके पता चलता है कि यार ये यहाँ पे माल लेने कौन आएगा इसके साथ, यहाँ पे पहले तो माल डिलीवर कराना बड़ा औखा है, और उसके बाद अगर डिलीवर हो भी गया तो यहाँ से डिस्पैचिंग लेनी बड़ी मुश्किल है, और उसके बाद यहाँ पे क्लाइंट जो अप्रोच करेंगे जो रिटेल कस्टमर्स अप्रोच करेंगे उनके लिए भी प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है यहाँ के आके अप्रोच कर पाना। तो locality की सेंस होना, सराउंडिंग की, name board की, अप्रोच की, कि रॉ मटेरियल वाइज भी, डिस्पैचिंग वाइज भी, सब चीज़ों का ध्यान रखना आपको ज़रूरी है। वहाँ पे आंखें खुली रखे और दिमाग खुला रखे। Then start होती है जब आप factory में एंटर करते हैं तो फर्स्ट आपकी स्टार्ट होती है promoter meeting. सबसे पहले आपको promoter के पास लेके जाया जाता है। तो जब promoter meeting में आप बैठे तो सबसे पहले आपका फोकस, मैंने आपको शायद एक कुछ वीडियोस पहले भी बताया था कि आपका ध्यान ये होना चाहिए कि जो promoter आपको बाय बुक रिप्रेजेंट किए गए हैं, आप उन्हीं promoter से मिल रहे हैं ना। ऐसा तो नहीं है कि कोई और ही promoter आपको आके बिजनेस की रिप्रेजेंटेशन दे रहा है, अपने आ, सारी factory की रिप्रेजेंटेशन दे रहा है। आप उन्हीं लोगों से मिल रहे हैं जिनके बारे में आपने पढ़ा है किताबों में आ, कि ये ये बंदे मैनेज करते हैं, ये ये फैमिली है। और साथ में कहीं ऐसा तो नहीं है कि आप एक फैमिली से आपको एक फैमिली दिखाई गई है कि जैसे मान लो खन्ना फैमिली है कि ये फैमिली सारा बिजनेस देखती है, पर वहां पे जाके आपको देखा कि यहाँ पे कोई अननोन थर्ड पर्सन भी बैठा हुआ है और आपके सवालों के जवाब वो पर्सन भी दे रहा है साथ में। तो ये आपके लिए एक ट्रिगर पॉइंट है चेक करने का कि कहीं वो बिजनेस तो नहीं एक्चुअली देख रहा वो पर्सन, ठीक है। तो वहां पे जिससे भी आप मिले तो नाम जरूर जाने और रोल जरूर जाने कि आप क्या काम करते हैं, क्या संभालते हैं, क्या देखते हैं, क्या नहीं देखते, ठीक है। तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है। तो दूसरा, जब promoter meeting आप कर रहे हैं ना, तो आप देखिए सेल्स टीम के साथ जाते हैं, कई बार ब्रांच टीम भी होती है या कई बार और टीम भी आपके साथ हो सकती है, पांच सात जने हो सकते हैं आप जब meeting करने जा रहे हैं। तो कल को आप जब meeting करेंगे ना, तो आपको वहां पे meeting में ये नहीं दिखाना कि मैं कोई क्रेडिट गाय हूं या मैं कोई credit manager हूं जो आपसे मिलने आ रहा हूं, कोई मैं कोई स्पेशल बंदा हूं जो आपसे मिलने आ रहा हूं। ठीक है, सेल्स मैनेजर ने आपकी इंट्रोडक्शन आप दे दी होगी कि ये this is the credit guy जो डिसीजन मेकिंग है, क्वेरीज रिजॉल्व करने आया है, बट आपको क्लाइंट के साथ बातचीत करते समय ये ध्यान रखना है कि मैं एक बैंक को रिप्रेजेंट कर रहा हूं और मेरे साथ जो ये पांच लोग बैठे हैं ये मेरे ही बैंक के इंप्लॉइज हैं, और क्लाइंट जब आपसे बात कर रहे हैं तो आप जिस भी बैंक में या एनबीएफसी में काम कर रहे हो तो क्लाइंट आपसे बात नहीं कर रहा, आपके बैंक से बात कर रहा है, ठीक है। तो क्लाइंट की कोई भी बात को आपको पर्सनल नहीं लेना। तो क्लाइंट कई बार आपसे बात करते करते र्यूड भी हो सकता है, डिसरिस्पेक्टफुल भी हो सकता है। कई बार जो वर्दी क्लाइंट्स होते हैं जिनके पास नंबर ऑफ बैंक्सों की लाइन लगी हुई है कि हर एक बंदा उनको लोन देना चाहता है, हर एक बंदा उसको ऑनबोर्ड करना चाहता है, तो वो क्लाइंट इन that scenario आपके साथ अगर आप ज्यादा क्वेश्चनिंग भी करते हैं तो आपके साथ र्यूड हो सकता है, ठीक है। तो ऐसे सिनेरियो में कल को आपको ये नहीं होना कि हाँ भी उसने मेरे को ये बोल दिया तो मैं उसके साथ आर्गूमेंट करने लग जाऊं या मैं उसको सुनाने लग जाऊं या मैंने नहीं उससे बात करनी, मैंने नहीं उसको लोन करना, इस तरह से कंडक्ट नहीं रखना। चाहे वो जैसे भी आपके साथ र्यूड हो जाए, आपने उसको पोलाइटली आंसर करना है, उसके साथ पूरा रिस्पेक्टफुल रहना है। रिमेंबर कि जो वो, वो डिसरिस्पेक्टफुली बोल रहा है वो एज अ पर्सनल पर्सनली आपको नहीं बोल रहा, ठीक है, वो एज अ बैंक एम्प्लॉय आपको बात कर रहा है, वो एज अ बैंक आपके साथ ये डिस्कशन कर रहा है, करेक्ट। तो बिल्कुल भी डिसरिस्पेक्टफुल नहीं होना। इवन मेरे साथ तो एक बार ये हुआ था कि जब मैं अपना नया नया मैंने करियर शुरू किया था आज से छः साल पहले, तो एक क्लाइंट ने मेरे को अपनी factory से उठा के ही बाहर निकाल दिया था। तो I am sure कि बहुत सारे लोगों के साथ ये एक्सपीरियंस हुआ होगा। तो बहुत वर्दी क्लाइंट था, तो मैं नया नया था, छः महीने हुए थे मेरे को banking sector में, तो मैं जाके उससे क्वेश्चन पूछने लग गया जी कि ये बताओ, ये बताओ, ये बताओ। वो क्लाइंट कहता कि जी नहीं सर, मैं इतने सारे क्वेश्चंस के आंसर्स नहीं कर सकता, ऐसी बातें तो मेरे साथ आज तक किसी बैंक ने नहीं की। मैं भी रॉ हैंड था, मेरे को भी नहीं पता था। तो ही सेड कि आप प्लीज़ यहाँ से जाइए, I will not you know कि मैं आपके साथ कंटिन्यू नहीं करूँगा कोई भी रिलेशनशिप आपके बैंक के साथ। <laughs> तो बड़ा, पर मैं वहाँ पे ये नहीं हुआ कि हाँ भी ऐसे कैसे आपने मेरे को बाहर निकाल दिया, मैं ये हूँ मैं वो हूँ, ठीक है। तो मैं बड़ा रिस्पेक्टफुली क्लाइंट से बात की, तो मैंने कहा कि चलो ठीक है सर, I am sorry कि आपको ऐसा कुछ लगा, तो बट मेरे बैंक का जो फॉर्मेट है मैं उसके हिसाब से क्वेश्चंस टेकअप करने की कोशिश कर रहा था, तो आपको नहीं अगर अच्छा लग रहा तो we will connect later on, अगर जब भी आपको कोई कंफर्टेबल लगे। तो इतना कह के मैं और सेल्स मैनेजर बाहर आ गए। तो हम वापस बैंक गए, तो अपने सीनियर्स से बात की, तो सीनियर्स को लगा कि चलो ठीक है, लड़के इमेच्योर थे, थोड़ा नए नए थे, तो उन्होंने मेच्योर गाय को भेजा जो सीजनड एम्प्लॉय था, पाँच छः साल एक्सपीरियंस था banking में, seven years of course experience था। तो वो गए तो उन्होंने सारी इन्फॉर्मेशन ले आए हुए। तो एक्सपीरियंस से फ़र्क पड़ता है इन चीज़ों का। तो वो पोलाइट होना सीखिए, रिस्पेक्टफुल होना सीखिए। दूसरा, जब आपके पास, जब आप क्लाइंट के पास मिलने जाते हैं ना, तो आपके पास लिस्ट ऑफ क्वेश्चंस होते हैं बहुत सारे कि मेरे पास ये चालीस क्वेश्चंस है, मैंने चालीस क्वेश्चंस पूछने हैं। तो भाई वहाँ पे पहले जाके ना क्लाइंट का थोड़ा मूड भी देख लें। कई बार आपको ना जब वो क्लाइंट आपसे बात कर रहा होगा तो आपको समझ में आएगा कि यार ये तो इरिटेट हो रहा है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि कहीं आपकी बातों से वो इस तरह से इरिटेट ना हो जाए कि आपके साथ बिजनेस ही ना करना चाहे। रिमेंबर, आपका पर्सनल बिजनेस नहीं हो रहा, आप बैंक का बिजनेस करवाने जा रहे हो। आप अगर बैंक में काम कर रहे हो तो आप बिजनेस करवाने के लिए काम कर रहे हो, अच्छा बिजनेस करवाने के लिए काम कर रहे हो, ठीक है। तो क्लाइंट अगर अच्छा है तो क्वेश्चन अगर आपके हैं, तो अगर आप क्लाइंट आपके सामने बैठा हुआ आपको लग रहा है कि इस मूड में नहीं है कि सारे क्वेश्चंस के आंसर पर कर पाए, आपको उल्टा पुल्टा जवाब दे रहा है, तो आपके क्वेश्चंस का लेवल थोड़ा कम कर दीजिए। आप उतने को क्वेश्चंस पूछिए जितने को आपको बहुत ही ज्यादा रेलिवेंट लगते हैं। माइन्यूट क्वेश्चंस छोड़ दीजिए फॉर द टाइमिंग, उस मीटिंग के लिए छोड़ दीजिए। उसके बाद माइट भी एक दिन के बाद वो थोड़ा सा ठंडा हो जाए तो वो माइन्यूट वाले क्वेश्चंस आप तब माइट भी उसके अकाउंटेंट से पूछ लीजिए, या आपको लग रहा है कि आप उसको अपने एंड पे ही किसी पॉइंट से जस्टिफाई कर सकते हैं तो जस्टिफाई कर दीजिए उन क्वेश्चंस को। और सेकेंडली, जब आप क्वेश्चन क्लाइंट से पूछते हैं ना, तो ये नहीं लगना चाहिए कि आप उसकी कोई इंटेरोगेशन कर रहे हैं क्लाइंट की। तो कई बार हमारे, हम क्या करते हैं यंग एज में या जब मतलब बिगिनर होते हैं banking में, हमने चालीस क्वेश्चंस की लिस्ट बनाई, क्लाइंट के पास जाके बैठ गए तो पूछ रहा सर ये बताइए, ये बताइए, ये बताइए। वो क्लाइंट को लगता है कि यार मैं कोई फ्रॉड ही बंदा हूँ। जो मतलब जेन्युइन क्लाइंट या वर्दी क्लाइंट होते हैं उनके खास साथ तो खास तौर पे ऐसा होता है। जो क्लाइंट थोड़ा हिला हुआ होता है, जिसको पैसे की बहुत जरूरत होती है, जो थोड़ा टाइट होता है, जिसको लगता है कि यार कहीं बैंकर ना भाग जाए, ठीक है, बैंकर मेरे को लोन देने से पीछे ना हट जाए, ठीक है, वो क्लाइंट आपके हर बात का जवाब देगा, वो आपको हर चीज माफ करेगा। पर जो अच्छा क्लाइंट होगा, बिजनेसमैन, बढ़िया काम करने वाला, जिसको लोग चाहते हैं कि हमारे पास आए, या आप भी इंटरनली जब आप डॉक्यूमेंट देख लेते हो तो आपको पता तो चल ही जाता है कि केस होने वाला है या नहीं है, क्लाइंट कैसा दिख रहा है कैसा नहीं।
तो उसके सिनेरियो में आपको जो आप उसके सिनेरियो में भी चाहे कोई भी सिनेरियो हो, आपको ये ध्यान रखना कि आपकी इंटेरोगेटिव ट्यून ना हो। ऐसा ना लगे कि क्लाइंट को कि आप रेट डालने आ गए वहाँ पे, इंटेरोगेटिव ट्यून ना हो, जस्ट वहाँ पे आप पोलाइटली कस्टमर से फ्रेंडली होने की कोशिश कीजिए, बात कीजिए क्लाइंट से, सर समझाइए आपके बारे में, सर आप तो हमारे गुरु हैं, आपसे ही तो हमने सीखना है, आप ही इंडस्ट्री के एक्सपर्ट हैं। थोड़ा सा उनको यानी कि पंप अप आप कर सकते हैं इन चीज़ों के बारे में, बड़ा पोलाइटली हंस के बात कीजिए उनके साथ। और यूजली जरूरी नहीं है कि सिर्फ खाली आपको उनकी बुक्स ऑफ अकाउंट बिजनेस के बारे में बातें करनी है, कुछ आप नॉर्मली उनके इंटरेस्ट के बारे में भी जान सकते हैं कि आप क्या करना पसंद करते हैं, आ, क्या चीज़ों के शौक है, मतलब कुछ भी आपको डिस्कशन, कोई बुक्स का शौक है तो एक आध बुक के बारे में कोई टॉपिक चल पड़ा, पर ये ये डिस्कशन कोई ऐसे नहीं है कि इसी बात पे डिस्कशन चली जाए, ये एक आध मिनट की जस्ट ईज आउट करने के लिए माहौल डिस्कशन होती है, ये कोई टॉपिक का पार्ट नहीं होता, लेंथी डिस्कशन नहीं करनी चाहिए इसके ऊपर। तो इंटेरोगेटिव टोन नहीं होनी चाहिए आपकी, जस्ट डिस्कशन शुरू कीजिए कि सर हम बैंक से आए हैं, हम आपके बिजनेस के बारे में जानना चाहते हैं, तो आपका बुक्स ऑफ अकाउंट हमने देख लिया है, बहुत सारा कुछ ठीक है, तो बस हमें कुछ फॉर्मेटिंग का पार्ट भी हमारा, कुछ हमारे क्लरिकल पॉइंट्स हैं जो फाइनेंशियल banking के साथ रिलेटेड, कुछ आपके बारे में और आपके बैकग्राउंड के बारे में और आपके बिजनेस के बारे में हमने समझना है, तो आपसे हम वही चीज़ समझना चाहते हैं, तो आप हमें थोड़ा बैकग्राउंड के बारे में समझाइए अपने कि क्या बैकग्राउंड है, आप कब से आपने बिजनेस स्टार्ट किया, कौन कौन है फैमिली में, कौन कौन बिजनेस देखता है, तो क्या क्या चीज़ का बिजनेस है आपका। उसी फ्लो में आंसर करते जाइए। कोशिश कीजिए जो आपने पंद्रह पॉइंट ड्रॉ डाउन किए हैं क्लाइंट से पूछने के लिए कि ये पंद्रह क्वेश्चंस मैंने पूछने हैं, तो जस्ट जैसे ही आप ये जनरल डिस्कशन शुरू करते हैं ना क्लाइंट के साथ, तो उसी जनरल डिस्कशन के बीच में ही वो पॉइंट डाल दीजिए। ऐसा ना लगे कि आप कोई क्वेश्चन आंसर राउंड आपने अलग से शुरू कर दिया। फॉर एग्जाम्पल कि आप क्लाइंट से बात कर रहे हैं, क्लाइंट अपनी बातें बता रहा है कि ऐसे करके मार्केट चल रही है, तो आपने क्लाइंट से पूछा कि सर आपका तो फिर अब मार्केट में कैसे, मतलब उधारी का सिस्टम कैसे है, कितना उधार मिल जाता है सप्लायर से, कितना आपको देना पड़ता है आगे अपने कस्टमर्स को। तो कस्टमर बताता है कि सप्लायर्स को तो हमें सारी एडवांस पेमेंट ही करनी पड़ती है, डेटर्स से हमें जो पेमेंट है वो हमें तीस पैंतीस दिन में नब्बे दिन में आ जाती है। जस्ट कैजुअल डिस्कशन का पार्ट है ये, आपने कोई क्वेश्चन नहीं पूछा, जस्ट उसके बिजनेस और इंडस्ट्री के बारे में बात कर रहे थे तो क्लाइंट ने आपको ये बात बता दी। तो उसी समय पूछ लीजिए कि सर अच्छा जो आप ये बता रहे हैं कि आपको सारी एडवांस पेमेंट ही करनी पड़ती है, पर आपकी किताबों के अंदर तो हम देख रहे थे कि जो क्रेडिटर्स हैं वो डेढ़ सौ तीन सौ दिन के दो सौ दिन के क्रेडिटर्स बुक्स में आ रहे हैं, तो वो फिर किस रीजन की वजह से आ रहे हैं। बीच में ही क्वेश्चन डाल दीजिए अपना, ठीक है। जब जैसे ही उसने उस क्वेश्चन का कुछ आंसर किया, ठीक है, आपको थोड़ा सा सेटिस्फैक्ट्री लगा तो आगे बढ़ जाइए, ठीक है। अगर आपको क्वेश्चन का आंसर थोड़ा सेटिस्फैक्ट्री नहीं लग रहा तो एक आध बार उसको समझाने की कोशिश कीजिए कि सर मैं वो भी समझाने की कोशिश, इस तरह से नहीं होना चाहिए कि आप उसको काउंटर कर रहे हैं कि सर नहीं आप गलत है मैं सही हूं।
इस तरह से नहीं। देखिए वो बिजनेसमैन है, बिजनेसमैन में अगर आप किसी बिजनेसमैन के फाइनेंशियल्स देख के उसके पास जाके आ रहे हो तो आप उसके बिजनेस के बारे में 10-15% से कम बातें जानते हो। 80-85% बिजनेस कैसे रन हो रहा है, डेली बेसिस पे कैसे वो अपने बिजनेस को चला रहा है, वो वही जानता है, उसके बारे में आप नहीं जानते। तो आप ये मत ज्ञान ले लेना कि भाई मैंने देख लिया बुक्स तो मेरे को सारा कुछ पता है इसके बिजनेस के बारे में, इसको नहीं पता जो डेली बेसिस पे उसमें काम कर रहा है। ठीक है, समझने की कोशिश कीजिए। अगर उसकी बात आपको नहीं जमती, नहीं टैली करती, तो उसको समझाने की कोशिश कीजिए कि सर मैं ये आपसे कहना चाहता हूँ। ठीक है, तो उस तरह से अगर आपको सेटिस्फैक्टरी आंसर नहीं मिलता तब भी आपको लगता है कि सेटिस्फैक्टरी आंसर नहीं मिला, तो क्लाइंट के सामने उस क्वेश्चन को पकड़ के मत बैठ जाइए, नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट पॉइंट पे मूव ऑन हो जाइए। ठीक है, तो वहाँ पे छोड़ दीजिए और बैंक आके अपने सेल्स मैनेजर से, सीनियर से डिस्कस कीजिए कि हमने कस्टमर से ये अप्रोप्रिएट रिस्पॉन्स नहीं मिल पाया, तो दोबारा मेल पुटअप कीजिए सेल्स टीम को कि ये क्वेश्चन का डिस्कशन हमने किया था क्लाइंट के साथ बट हमें कोई सब रीजनेबल आंसर नहीं मिल पाया। तो आप अपने तरीके से देखिए, सेल्स टीम आप तो कस्टमर से मिलने जाते हो एक बार या दो बार, सेल्स टीम तो आप केस कराने बार बार मिलते रहे, 10-20 बार उनकी मीटिंग हो जाती है, तो कस्टमर के साथ उनका कंफर्ट लेवल एक अलग तरह का डेवलप हो जाता है। कई बार कस्टमर आपको उस तरह से जवाब नहीं देता या आंसर नहीं करता जो सेल्स टीम को आंसर कर देता है, तो कई बार वो क्वेश्चन जिसका आंसर आपको कस्टमर नहीं दिया अप्रोप्रिएट, तो माइट भी वो सेल्स टीम आपको रिट्रीव करके दे दे। ओके, उसके बाद है डॉक्यूमेंट कम्युनिकेशन। जब आप कस्टमर के साथ मीटिंग कर रहे हैं, आपकी डिस्कशन कंप्लीट हो गई है, आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स की जरूरत है, तो मैं प्रेफर करता हूं कि आप डॉक्यूमेंट की कम्युनिकेशन क्लाइंट को उसी समय बता दें जो क्रिटिकल डॉक्यूमेंट है। अगर आपको लगता है कि कुछ डॉक्यूमेंट आपको बैंक जाके फाइनलाइज करने हैं कि अभी फाइनलाइज नहीं हुए, तो क्लाइंट को वो भी कम्युनिकेट कीजिए। एटलीस्ट क्लाइंट को ये चीज पता हो कि अभी मेरा प्रपोजल सैंक्शन नहीं हुआ या रिजेक्ट नहीं हुआ, डिसीजन उसको उस समय ना पता हो, उसको ये पता हो कि अभी इन्होंने कुछ इंफॉर्मेशन आपको चाहिए केस को पूरा करने के लिए या अपनी जो क्वेरीज का उनका वैलिडेशन लेने के लिए। तो कस्टमर को कोशिश कीजिए उसी समय आप कम्युनिकेट करते हैं कि सर कुछ डॉक्यूमेंट्स चाहिए होंगे, तो अगर आप या फिर अकाउंट्स गाय को किसी को मिलवा दीजिए, मैं उनको लिखवा देता हूँ डॉक्यूमेंट्स, तो वो हमें प्रोवाइड कर देगा वो डॉक्यूमेंट्स। तो डॉक्यूमेंट का कम्युनिकेशन क्लाइंट को बताइए कि हमें डॉक्यूमेंट्स चाहिए होंगे। अगर इमीडिएटली नहीं पता कि कौन से चाहिए तो क्लाइंट से टाइमलाइन लीजिए, पोलाइटली टाइमलाइन लीजिए कि सर हम मुझे मौका दीजिए, मैं बैंक जाके जो हमने डिस्कशन की है इसके बेसिस पे जो मेरे डॉक्यूमेंट्स बनते हैं एडिशनल चार पांच डॉक्यूमेंट, अगर आपको दस भी चाहिए ना तो क्लाइंट को चार पांच बोलिए, ऐसे दस बोलेंगे तो वो घबरा जाएगा कि ये पता नहीं कितने कागज लेंगे। तो चार पांच सर कुछ डॉक्यूमेंट्स चाहिए होंगे, तो बैंक जाके आपको फाइनल करके हम एक लिस्ट मेल कर देते हैं, तो आप प्लीज़ आप कल तक प्रोवाइड करवा दीजिए। सेकंड चीज़, लास्ट चीज़ आपको वहाँ पे जो कस्टमर मीटिंग में ध्यान में रखनी है वो एक सेकंड लास्ट नहीं बल्कि सेकंड लास्ट, वो ये ध्यान में रखनी है कि जब क्लाइंट से आप डिस्कशन कर रहे हैं तो client most of the time इसमें पूछता है कि सर कब तक हो जाएगा, मेरा लोन कब तक हो जाएगा। अब आपके माइंड में चल रहा है कि यार ये तो लोन रिजेक्ट करना है मैंने, क्लाइंट पूछ रहा है कि पास कब तक हो जाएगा लोन, तो आपको ये नहीं दिखाना उनको नेगेटिविटी कि सर हम तो रिजेक्ट कर रहे हैं। देखिए एज अ बैंकर आप बैंक को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, अगेन बात वहीं घूम के आ जाती है, क्योंकि आप बैंक को रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो कल को क्लाइंट बैंक के बारे में अच्छी बातें करे अपने, जब वो चार बंदों के साथ शाम को बैठे पार्टी में कहीं पे भी, जो उसको अपनी कम्युनिटी के लोग मिले वो भी सारे बातें करती है ना कोई बैंक, तो वो बोलेगा कि हाँ यार इस बैंक के बंदे आए थे, इन्होंने मेरे से अच्छे से बात की, ये किया, इन्होंने अगर नहीं भी करना था प्रपोजल तो इन्होंने एक आध दिन में meeting के बाद मेरे को कन्वे कर दिया। पर इमीडिएटली meeting पे उसको कन्वे मत कीजिए, इमीडिएट meeting पे ना उसको ये बताइए कि हम सैंक्शन कर रहे हैं, ना उसको बताइए कि हम रिजेक्ट कर रहे हैं, ठीक है, ना उसको ये बत, ना उसको ये बताइए कि कितने दिन में हो जाएगा, ठीक है। ये छोड़ दीजिए आप सेल्स गाय के ऊपर कि वो मैनेज करेंगे कस्टमर को कि किस तरह से आंसर करना है। आप सिर्फ उनको ये बोलिए कस्टमर को कि सर आप एक बार आप डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड कीजिए, हमें जो जो इन्फॉर्मेशन है ये प्रोवाइड कीजिए। अगर आपको लगता है कि कोई डॉक्यूमेंट चाहिए ही नहीं तो फिर कस्टमर को बोलिए कि सर मेरे को बैंक जाने दीजिए, तो बैंक जाके मैं इन चीज़ों को पूरा समअप करता हूँ, मेरे को प्रपोजल रिप्रेजेंट करना पड़ेगा अपनी सीनियर मैनेजमेंट को, तो सीनियर मैनेजमेंट अकॉर्डिंगली डिस्कशन करके उसको डिसीजन कर देगी। तो जो भी उसमें टाइमलाइन लग सकता है तो मैं अभी आपको इमीडिएटली कम्युनिकेट नहीं कर सकता कि क्या टाइमलाइन लग सकता है, ठीक है। तो कस्टमर फिर भी कई बार पूछ सकता है कि नहीं हमें डिसीजन तो बताइए कि होना है या नहीं होना, होना है या नहीं होना, तो वो बोलिए कि सर वो मैं अभी आपको एज सच इस समय नहीं बता सकता, मेरे को थोड़ा सा समअप करने दीजिए सारा प्रपोजल, रेटिंग आपकी एक रेटिंग होनी है, ठीक है, डाल दीजिए ना बात, घुमा दीजिए बात को, बोल दीजिए कि सर रेटिंग होनी है, उस रेटिंग के बेस पे आपका एक स्कोर कार्ड आएगा, उस स्कोर कार्ड के बेस पे हम बता पाएंगे कि कैसे होगा, ठीक है। तो इस तरह से बात को कन्वे कीजिए कस्टमर के साथ। और लास्ट चीज़ ये है कि promoter के जब जब आप बात करेंगे तो आपको ये जज करना है कि promoter को नॉलेज है या नहीं है बिजनेस की, ठीक है। वो तो आपको मैं पहले भी ये चीज़ बता चुका हूँ कि promoter को अपने बिजनेस की नॉलेज होनी चाहिए, फुल फ्लेज नॉलेज होनी चाहिए। हाँ, ये कई बार हो सकता है कि उसको अकाउंटिंग की नॉलेज नहीं है, अकाउंटिंग क्वेरीज की या banking की माइन्यूट क्वेरीज की उसको नॉलेज नहीं है, तो वो उसका अकाउंट्स एंड फाइनेंस डिपार्टमेंट देखता है। तो यूजली जब बड़े कस्टमर से मिलने जाए तो अकाउंट्स एंड फाइनेंस की माइन्यूट क्वेरीज को पूछने से बचें, उसके लिए आप सेपरेट meeting कर लें अकाउंटेंट से या सीएफओ से, कि promoter से उनके बिजनेस और इंडस्ट्री के बारे में ही बातचीत करें, राइट। तो ये चीज़ का आपको ध्यान रखना चाहिए meeting के टाइम। देन आपको ये चीज़ पूरी क्लियर होनी चाहिए कि जो भी आपके पॉइंट्स हैं, मेन पॉइंट्स, जो जो क्रिटिकल पॉइंट्स हैं, वो सारे आपकी meeting में डिस्कस हो जाने चाहिए। डिस्कस डिस्कस का डिस्कस का मतलब ये नहीं है कि उसका रेजोल्यूशन होना जरूरी है इमीडिएटली meeting पे, ठीक है। तो कई बार कस्टमर मूड में होता है तो रेजोल्यूशन हो जाता है, कई बार नहीं भी होता रेजोल्यूशन, बट वो पॉइंट्स आपकी meeting में उठ जाने चाहिए। तो उससे क्या होता है कि एक तो सेल्स टीम को भी जवाब देना ईजी हो जाता है कस्टमर को बाद की मीटिंग्स में कि सर ये पॉइंट आपसे पूछा गया था, इस पॉइंट पे उनका अभी भी कंसर्न है या ये पॉइंट अभी भी है।
को, कल को कोई सरप्राइज आता है ना कि कल को आप बोलें कि यार मैं डिस्कस कराया, ऑफिस आके आप सेल्स गाय को बोलते हैं अरे यार उसकी तो सेल्स ही पचास परसेंट डिप थी, मैंने ये तो पूछा ही नहीं, ये तो बोला ही नहीं। यार ये पॉइंट, ये तो फिर वो कल को आपकी जो गुडविल है ना वो आपकी as an individual, as a professional goodwill खराब करने वाली बात है। तो क्वेरीज का डिस्कशन आपका मीटिंग में हो जाना चाहिए। बट हाँ अगेन इसमें एक सब्जेक्टिविटी है, क्लाइंट का वहाँ पे वो सेंस जरूर देखिए आप कि क्लाइंट आंसर करने में कर रहा है या नहीं कर रहा, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपकी सेंस होनी चाहिए कि क्लाइंट को आपको लेके आना है कि नहीं लेके आना इस क्लाइंट को। अगर आपको लगता है कि मेरे को लेके आना है तो वहाँ पे अगर क्लाइंट खुशी खुशी सब चीज़ों के आंसर कर रहा है बिना इरिटेट हुए तो ठीक है, फिर तो क्वेरीज सारी डिस्कस हो सकती हैं। बट अगर आपको लगता है कि वो बहुत ज़्यादा इरिटेट हो रहा है, ठीक है, पूछने की कोशिश कीजिए, पर अगर आपको लग रहा है कि उल्टे जवाब आ रहे हैं, नहीं बता रहा, तो फिर सम अप करने की कोशिश कीजिए और बाहर आके सेल्स गाय को बताइए कि भाई ये तो क्लाइंट अभी आंसर नहीं करने के मूड में था, या तो इसके साथ दोबारा मीटिंग रखो मेरी, ठीक है, या मेरे को आप खुद ही रिजॉल्व करवा के दो, या आप क्लाइंट को भी बोल सकते हैं। कई बार ऐसे होता है कि आप मीटिंग करने जाते हैं तो क्लाइंट आपको बोलता है कि सर मेरे पास तो आधे घंटे का समय है, मेरे को तो निकलना है। तो आप क्लाइंट को बताइए कि सर मेरे को एटलीस्ट आपके साथ एक घंटा का मीटिंग चाहिए होगा, अगर आपके पास आज आधा घंटा है तो आप मेरे को एक शेड्यूल और बताइए जब मैं आपको आपके साथ दोबारा कनेक्ट कर सकूँ। तो उसमें कोई ऐसे शर्म खाने वाली या किसी से डरने वाली बात नहीं है, तो आप ये चीज़ आप बोल सकते हैं। देन उसके बाद जब आप factory, फिर आपके पास जब क्लाइंट की डिस्कशन हो जाती है तो आप उसकी factory को, ऑफिस को, गोडाउन को, या जो भी उसने आपको बताया, जो भी उसका बिजनेस, अगर शोरूम है तो शोरूम, तो वो विजिट जरूर कीजिए, उसकी कंडीशन चेक कीजिए। अभी जैसे पीछे हमने एक महीने पहले केस एक विजिट किया था तो factory की मतलब हालत इतनी खस्ता थी, तो हमें देख के ऐसा लगा कि यार कल को ये factory में क्या ही रन करेगा। वो मशीनों की हालत इतनी पुरानी लग रही थी, घिसी पिटी सी मशीनें पड़ी थी, हमें लगा, साफ ही पता लग रहा था कि ये मशीनें, हमने पूछा कि सर कब लगाई थी ये मशीनें, तो उसने बोला तीस साल पहले लगाई थी। अब भाई तीस साल पहले मशीनें जो लगाई थी तो उनकी क्या शेल्फ लाइफ रह गई होगी, क्या बैलेंस लाइफ रह गई होगी उन मशीनों की। तो ऐसे सिनेरियो में उन चीज़ों का ध्यान रखें, आईज अपने समझ को ओपन रख के चलें। स्टॉक की कंडीशन देखें वहाँ पे कि स्टॉक आपको दिख रहा है कि पड़ा, वहाँ पे स्टॉक पड़ा भी है या नहीं पड़ा। अब जैसे मैं एक factory में गया था, वहाँ पे जाके देखा कि factory सारी खाली सी पड़ी थी, क्लाइंट बहुत ज़्यादा हैवी पाँच करोड़ का लोन डिमांड कर रहा था, और क्लाइंट के पीछे जाके ना उसने दो तीन लेबर वाले बंदे ना पैकिंग करने के लिए लगा दिए थे। एक छोटा स्टॉक पड़ा हुआ था, वो ऑब्वियसली स्टॉक पुराना ही पड़ा था क्योंकि कोई मैन्युफैक्चरिंग कुछ एक्टिविटी तो हो नहीं रही थी, factory बंद पड़ी थी, ठीक है। अंदर जाके ना जब देखा तो दो तीन बंदे वो पैकिंग वो पैकिंग करने में लग गए हमारे जाने जा, जाने से कुछ समय पहले। तो वो देख के साफ ही पता लग रहा था कि यार ये स्पेशल बंदे इन्होंने बुलाए हुए हैं कि भाई क्रेडिट विजिट है तो ठीक है पैकिंग करने के लिए कि काम चल रहा है, दो तीन बंदे दिख रहे हैं, बाकी सारी factory डल पड़ी है। वहाँ पे जाके खुद ही एक वाइब्रेशन, एक ऑरा, एक फीलिंग वहाँ पे जाके आ जाती है। सिमिलरली आपको सेकंड, आपको जो बैलेंस शीट आप देख के गए होते हो तो आपके दिमाग में की फिगर्स होनी चाहिए। की फिगर्स कैसे आपको पता होना चाहिए कि फिक्स्ड एसेट्स में उसके पास इतनी की मशीनरीज पड़ी हैं, ठीक है। मान लीजिए दो करोड़ की मशीनें उसकी पड़ी हैं फिक्स्ड एसेट्स में आपने देखा था, आपने फिक्स्ड एसेट्स में देखा था कि उसके पास पाँच करोड़ का स्टॉक रहता है, सॉरी करंट एसेट्स में पाँच करोड़ का स्टॉक रहता है। तो जाके ये चीज़ें देखिए factory के अंदर factory के अंदर जाके आपको पता चलेगा कि यार वहाँ पे दो करोड़ की मशीनें पड़ी भी हैं, नहीं पड़ी हैं, या वो सिर्फ किताबी चीज़ें थी, ठीक है, वहाँ पे पाँच करोड़ का स्टॉक पड़ा है कि नहीं पड़ा, या ये सिर्फ किताबें चीज़ें थी। तो स्टॉक की कैलकुलेशन करने की कोशिश कीजिए। फॉर एग्जाम्पल कोई धागे का स्टॉक है, यार्न का स्टॉक है, तो क्लाइंट आपसे बात करता है कि यार आपने धागे का स्टॉक देखा, अब देख के तो आपको ऐसे पता नहीं चल सकता कि भाई ये कितना स्टॉक है कितना नहीं। तो क्लाइंट से समझने की कोशिश कीजिए कि सर मतलब कितना, कितने किलो माल होगा, ठीक है। उसने बोल दिया कि हाँ जी सौ किलो माल है, तो क्या रेट चल रहा है आजकल माल का, तो वो आप पूछ, आप रेट आप पहले ही जो कस्टमर डिस्कशन, जो आपकी क्वेरीज डिस्कशन वाला पॉइंट था उसमें आप पूछ चुके होते हैं इंडस्ट्री में ही कि क्या रॉ मटेरियल का रेट है, क्या फिनिश प्रोडक्ट का रेट है। तो आपके माइंड में एक रेट होता है कि हाँ भाई सौ रुपये किलो रेट चल रहा है फॉर एग्जाम्पल। तो क्लाइंट से आपने जस्ट कैजुअली पूछ लिया या उसके अकाउंटेंट से पूछ लिया कि ये कितने किलो माल पड़ा होगा यहाँ पे, तो उसने बोल दिया सौ किलो माल पड़ा होगा। तो आपने बोला कि सौ रुपये किलो तो रेट चल रहा है, तो ये तो सारा दस हज़ार रुपये का माल हुआ, पर किताबों में तो आपका जो स्टॉक है वो पचास हज़ार का आ रहा था। वो आपने जो क्वेरीज में डिस्कशन किया था तो क्वेरीज में भी आप बता रहे थे कि मेरे पास मतलब पचास हज़ार साठ हज़ार का स्टॉक रहता है, तो ये तो स्टॉक उतना कुछ बना नहीं। तो ये चीज़ें इस तरह से प्रोएक्टिवनेस रखिए। कई बार बंडल पड़े होते हैं तो क्लाइंट बोल देता है कि मेरे पास मतलब इतने करोड़ का स्टॉक है, वो आपकी क्वेरीज में डिस्कस हो जाता है कि इतना करोड़ का स्टॉक है। तो वहाँ पे जाके वहाँ पे देखा कि इतनी तो आपके साथ वहाँ पे यहाँ पे इनपुट पड़े ही नहीं है कि जो वहाँ पे जाके हमें लगे कि इस तरह का इतना स्टॉक पड़ा होगा। अब इसी तरह से कई बार हमने factory visit की तो हमने देखा कि जो हाई टेंशन वायर्स होती हैं, हाई टेंशन वायर्स मतलब जो बिजली का वो जो पोल नहीं लगाया होता, एक factory में हम गए थे कि वो इलेक्ट्रिसिटी पोल ही इंस्टॉल्ड था factory के अंदर। अब वो पोल जब एक factory के अंदर इंस्टॉल्ड हो तो उस factory की वैसी वो क्या नाम है वैल्यू गिर जाती है, ठीक है। और कई बार ऐसे हुआ था कि पोल एडजॉइनिंग प्रॉपर्टीज में इंस्टॉल्ड है और पोल्स की हाई टेंशन वायर्स factory के ऊपर से पास ऑन कर रही हैं, तो वो बड़ा क्रिटिकल पॉइंट हो जाता है क्योंकि वो प्रॉपर्टी की वैल्यू कम हो जाती है। अगर वही factory आपके पास एज अ collateral security आ रही है तो आप देखें अगर उसमें पोल इंस्टॉल्ड है, कई बार उस factory में कोई मान लीजिए कोई दरगाह बनाई हुई है, कोई मंदिर बनाया हुआ है, कोई मतलब कोई रिलीजियस सेंटिमेंट अटैच किया हुआ है वहां पे, मतलब पर्सनल मंदिर नहीं पब्लिक के लिए, ठीक है, तो वो बनाया हुआ, तो वो एक बड़ी ज्यादा क्रिटिकल मैटर हो जाता है, ठीक है, कि कल को ये factory को कब्जा लेना, उस factory का डिफॉल्ट के केस में सेल आउट करना बड़ा डिफिकल्ट हो जाता है। हाई टेंशन वायर के केस में नंबर ऑफ बायर्स कम हो जाते हैं क्योंकि factory की वैल्यू कम हो जाती है, ठीक है। तो ये सब चीजों के बारे में आपकी आंखें और आपका दिमाग पूरा खुला होना चाहिए। लास्ट है collateral security. कई बार अगर factory आपको एज अ प्रॉपर्टी ऑफर नहीं है तो एज अ क्रेडिट गाय आपको एक बार उसकी collateral security जो प्रॉपर्टी वो आपको एज अ सिक्योरिटी ऑफर कर रहा है तो उसकी विजिट आपको कर लेनी चाहिए। यूजली आजकल मैं देख रहा हूँ कि लोग अवॉइड करते हैं इन चीज़ों को करना, बट आपको इस चीज़ को कर लेना चाहिए, रिकमेंडेड है ये चीज़ करना। इससे क्या होता है कि आपको थोड़ा सा कोलेटरल के बारे में आइडिया हो जाता है, थोड़ा कंफर्ट कई बार बढ़ जाता है। अब अगर आपको कोई केस में ऐसा डाउट लग रहा हो तो बाद के बाद में अपने प्रॉपर्टी देखने गए तो प्रॉपर्टी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आ गई कि यार ये तो बहुत प्राइम एरिया में प्रॉपर्टी लोकेटेड है, बहुत अच्छी कीमत होगी इस प्रॉपर्टी की, तो तो कई बार रिवर्स भी हो जाता है। रिवर्स इन द सेंस कि आपको बोल दिया गया कि ये तो सेवन करोड़ की प्रॉपर्टी है। आप मौके पे देखने गए कि यार ये तो बड़ी खस्ता हालत है यार इस जगह की पूरी प्रॉपर्टी। एक बार ऐसी ही मेरे को प्रॉपर्टी ऑफर हुई थी, उसकी बिल्डिंग इतनी ज़्यादा खस्ता हालत की बिल्डिंग थी कि मैं उनको लिटरली यही बोल रहा था कि इस बिल्डिंग को अगर जोर से पुश मारा जाए ना तो ये सारी की सारी बिल्डिंग एज इट इज गिर जाएगी। तो मैं इस बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन वैल्यू को अपनी प्रॉपर्टी की वैल्यू में ऐड नहीं करूंगा, मैं तो खाली यही मानूंगा कि मेरे को तो सिर्फ आपने लैंड दी है मॉर्गेज करने के लिए। तो collateral security और ऊपर से अगर collateral security में वही हाई टेंशन वायर्स, कोई और इसमें कोई दिक्कत हो, आसपास आपको दिखा कि यार collateral security के बाजू में तो एक कब्रिस्तान बना हुआ है, यार क्या ही वैल्यू बिकेगी, क्या बिकेगी ये प्रॉपर्टी, ठीक है। अप्रोच रोड बिल्कुल ख़राब है, या इस प्रॉपर्टी, ये प्रॉपर्टी जिस रोड पे लोकेटेड है आपको पता है, आपको मतलब लोकल कम्युनिकेशंस के इस इस रोड पे रोड वाइडनिंग हो रही है, इस रोड पे रोड वाइडनिंग हो रही है। या कई बार एक बार मेरे साथ केस हुआ था अभी 2015-16 के अराउंड कि मैं एक हॉस्पिटल का केस विजिट करने गया था, तो जाके पता चला कि हॉस्पिटल की back side of the property हमें ऑफर कर रहा है और उस back side of the property की कोई खास अप्रोच रोड है ही नहीं। और वो भी क्या था कि वो जो बैक साइड थी प्रॉपर्टी की वो एज अ पार्किंग यूज हो रही थी और उसमें जो मेन हॉस्पिटल की बिल्डिंग थी उसका भी कुछ 25-30 परसेंट पोर्शन एंटर हो रहा था। वो 25-30 परसेंट, क्योंकि दो रजिस्ट्रियां थी उस हॉस्पिटल की बड़ी प्रॉपर्टी की, एक जो बैक साइड वाला हिस्सा था, एक फ्रंट साइड वाला हिस्सा था। फ्रंट साइड में जिसमें मेन अप्रोच रोड है, बैक साइड पे एक छोटी सी अप्रोच रोड थी और बैक साइड वाली प्रॉपर्टी में भी जो हिस्सा था पहले तो वो सेपरेटली आइडेंटिफाइबल नहीं था हिस्सा, उसको मैं आइडेंटिफाई नहीं कर सकता था कि मेरा वाला हिस्सा कौन सा है जो मेरे को मॉर्गेज हो रहा है, ठीक है, क्योंकि सारी कॉमन डेवलपमेंट बनी हुई थी वहां पे। और जो बैक साइड वाला हिस्सा भी था उसमें जो बिल्डिंग, उसमें जो मेन हॉस्पिटल की बिल्डिंग थी उसका कुछ पोर्शन भी उसमें आ रहा था। अब भाई वो पोर्शन ऑफ उस पोर्शन की तो मेरे पास साथ कोई वैल्यू नहीं है ना, मेरे लिए तो कोई वैल्यू नहीं है, क्योंकि वो पोर्शन कल को मैं, कल को अगर मैं प्रॉपर्टी सेल आउट करने जाऊं तो वो ऐसे थोड़ी है कि मैं उस बिल्डिंग का उतना पोर्शन अलग से बेच सकता हूं, वो तो सारी कॉमन बिल्डिंग का ही पार्ट है ना। काफी सारी चीजें आपको इस चीजों से पता चल सकती हैं। तो ये फैक्ट मतलब पर्सनल डिस्कशंस के पॉइंट है। तो नेक्स्ट वीडियो जो मेरी रहेगी उसमें मैं आपको वो बताऊंगा कि जो promoter से जब हम डिस्कशन करते हैं तो कौन-कौन से क्वेश्चंस यूजुअली हम, हमें उनसे थ्रूली पूछ लेने चाहिए, क्या-क्या डिस्कशन उनसे कर लेनी चाहिए, ये हम नेक्स्ट वीडियो में समझाने की, समझने की कोशिश करेंगे। तो बनी रहिए चैनल के साथ। Thank you guys.